दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका S S software and service में। मैं शाहरुख आपका दोस्त आज लेकर आया हूं एक नया टॉपिक जिसके अंदर आज हम आपको एसक्यूएल QUERY के बारे में बताएंगे। एसक्यूएल QUERY का मतलब होता है स्ट्रक्चर QUERY लैंग्वेज। आज के सेशन में हम इसके बेनिफिट बताएंगे कि आप इसे किस तरीके से यूज करेंगे और इसे यूज करके हम क्या बेनिफिट ले सकते हैं। तो आज का सेशन आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको एसक्यूएल QUERY के बारे में पता चले। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक एसक्यूएल QUERY का। सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि सर एसक्यूएल QUERY की जरूरत Busy सॉफ्टवेयर में क्यों पड़ रही है? सर कुछ ऐसे काम होते हैं कि जो हम Busy के अंदर नहीं कर सकते, उसे हम अलग से एसक्यूएल QUERY की मदद लेकर कर सकते हैं। जैसे अगर मैं आपको एक प्रॉब्लम डिस्कस करूं जो Busy के अंदर अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर आप एसक्यूएल QUERY लगाएं तो उस काम को आप कर सकते हैं। जैसे अगर मैं कोई payment या रिसीव वाउचर का आपको प्रीव्यू दिखाऊं, जैसे मैंने ऑल्ट प्लस पी किया, रिसीव वाउचर आया, यहाँ से मैंने स्टैंडर्ड फॉर्मेट ली और अगर मैं इसको प्रीव्यू दिखाऊं और अब मैं ये चाहता हूं कि मुझे पता चले कि सामने वाली पार्टी ने मुझे किस मोड के अंदर payment दी, या उसने मुझे कैश दिया या उसने मुझे बैंक से पैसा दिया, वो मुझे यहाँ पर डालना है। तो वो फील्ड आपको Busy के अंदर नहीं मिलेगी, आप चाहे कितनी भी कोशिश कर लो। लेकिन अगर आप एक लाइन की एसक्यूएल QUERY लिख दें तो वो फील्ड आपके सामने आ जाएगी। इसके लिए हम एसक्यूएल QUERY लिखने के लिए सबसे पहले जाते हैं डिस्प्ले में। डिस्प्ले के बाद आपको मिलेगा क्वेरी सिस्टम और क्वेरी सिस्टम के अंदर सबसे नीचे आता है एसक्यूएल QUERY. बस आपको एसक्यूएल QUERY पर क्लिक करना है और जैसे ही आप एसक्यूएल QUERY पर क्लिक करेंगे सबसे पहले पूछेगा आपकी क्वेरी का नाम। मान लो हमारे केस में क्वेरी का नाम ए है तो हमने ए डाल दिया। इसके बाद पूछ रहा है स्पेसिफाई पासवर्ड, क्या आप इस क्वेरी में कोई पासवर्ड लगाना चाहते हैं? अगर आप चाहते हैं कि आपकी क्वेरी कोई दूसरा बंदा यूज ना कर सके तो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड भी डाल सकते हैं। हमारे केस में पासवर्ड नहीं है तो हम यहाँ पर पासवर्ड नहीं डालेंगे और डायरेक्ट सेव बटन पर क्लिक कर देंगे। सेव हो जाने के बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है QUERY टाइप। ये हमसे पूछ रहा है कि जो आप ये QUERY बना रहे हो वो किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। वो डायरेक्ट QUERY है, अकाउंट मास्टर है, आइटम मास्टर है, वाउचर हेडर है, ग्रांड टोटल है, सब टोटल है, आइटम डिटेल है, bill सन्ड्री डिटेल है, आइटम बैच डिटेल है, या फिर आइटम पैरामीटर है, या आइटम सीरियल नंबर, और लास्ट में मिलेगा वाउचर हेडर अकाउंटिंग। अगर आप चाहते हैं कि मैं वाउचर अकाउंटिंग में डालना है तो आप इसमें इसको सिलेक्ट करें और जो भी आपकी क्वेरी है आप यहाँ पर उस क्वेरी को टाइप कर दें और उसके बाद सेव कर दें। सर आप बता सकते हैं क्वेरी आपने कैसे लिखी? देखिए क्वेरी अगर आपको सीखना है तो आपको सेपरेटली इसका कोर्स करना पड़ेगा जिसके अंदर हम आपको क्वेरी से रिलेटेड हर छोटी छोटी बातें बताएंगे। लेकिन इस समय हमें आपको ये बताना है कि आप एसक्यूएल QUERY का यूज करके अपनी उन चीजों को बना सकते हैं जो Busy में अवेलेबल नहीं। इसके बाद आपको सेव बटन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे देखिए क्वेरी आपकी बन गई। क्वेरी बनने के बाद आपको एस्केप बटन दबाना है। एस्केप बटन के बाद अब इस क्वेरी को आपको जहां भी यूज करना है वहां आप यूज कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि इस क्वेरी को रिसीव और payment वाउचर में यूज करना है, तो उसके लिए आपको कहाँ जाना होगा, एडमिनिस्ट्रेशन में, कॉन्फ़िगरेशन में, इनवॉइस डॉक्यूमेंट के अंदर आपको मिलेगा एडवांस, और एडवांस के अंदर आपको जाना है रिसीव payment. अगर आपके पास फॉर्मेट बना हुआ है तो अच्छी बात है, और नहीं है तो आप ऐड न्यू फॉर्मेट पर क्लिक कर सकते हैं। हमारे केस में हमने ऑलरेडी फॉर्मेट बना रखा है तो हम यहाँ से न्यू पर जाएंगे और न्यू के बाद कॉन्फ़िगरेशन पे, और जैसे ही हम कॉन्फ़िगरेशन पर क्लिक करेंगे तो हम चाहते हैं कि जो हमारी पार्टी payment मोड है उसके बाद वो लिख के आ जाए कैश है या फिर बैंक है। तो इस केस में अब मुझे उस क्वेरी को यहाँ पर डालना है, तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से क्या दबाना पड़ेगा, ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाना पड़ेगा। और जैसे ही आप ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाओगे तो यहाँ पर देखिए एसक्यूएल QUERY आ गई। यहाँ से आपको एसक्यूएल QUERY को सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे ये आपसे पूछ रहा है कि सर आपकी जो क्वेरी आंसर देगी वो डेट में देगी, नंबर में देगी या वो टेक्स्ट है। तो मैंने कहा वो टेक्स्ट है, तो मैंने यहाँ से टेक्स्ट ले लिया। इसके बाद कह रहा है एसक्यूएल QUERY टेक्स्ट नेम क्या है उसका, तो हमने यहाँ पर नाम क्या डाला था ए, तो हम यहाँ पर ए डाल देंगे और इसके बाद एफ टू करके सेव कर देंगे। और जैसे ही हम इसको सेव करेंगे, सेव करने के बाद जाएंगे रिसीव में, रिसीव के बाद जाएंगे मॉडिफाई में, और अगर अब मैं इसको ऑल्ट प्लस पी करूं, रिसीव वाउचर पे जाऊं और अब मैं न्यू फॉर्मेट को सिलेक्ट करके जैसे ही प्रीव्यू करूंगा तो देखिए यहाँ पर जो भी आपका मोड था वो आ गया। अभी कैश है तो कैश आ रहा है, और अगर मैं इसका नाम चेंज करके बैंक बना दूं, मान लो अभी बैंक हमारे पास नहीं है, मैं एफ थ्री करता हूं और यहाँ बैंक का नाम लिख देता हूं H D F C bank और यहाँ पर अकाउंट नंबर, ठीक है। ग्रुप में मैंने बैंक अकाउंट ले लिया और एफ टू करके सेव कर दिया। सेव हो गया। सेव हो जाने के बाद अब इस वाउचर को हम एफ टू करके सेव कर देते हैं। सेव हो गया। सेव हो जाने के बाद अगेन अगर मैं इसको प्रिंट निकालूं तो देखिए आप पूछ रहा है क्या रिसीव, मैंने कहा रिसीव वाउचर। रिसीव वाउचर के बाद न्यू फॉर्मेट और न्यू के बाद जैसे ही अब मैं प्रीव्यू बटन पर क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पर आपका बैंक का नाम आ गया H D F C bank account. तो आप इस तरीके से एसक्यूएल QUERY का यूज करके अपनी उन चीजों को भी Busy में डेवलप कर सकते हैं जो अवेलेबल नहीं। साथ साथ ये तो आपने वाउचर के अंदर यूज करा, अगर आपको लगता है कि मुझे कस्टम कॉलम में भी इसको यूज करना है तो आप कस्टम कॉलम के अंदर भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि जब आप कस्टम कॉलम बनाते हैं तो यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन मिलता है एसक्यूएल QUERY का, तो इसलिए एसक्यूएल QUERY बहुत ज्यादा जरूरी होती है। तो आज के सेशन में हमने आपको एसक्यूएल QUERY के बारे में बताया। I hope ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी हो। अगर ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि वो भी एसक्यूएल के बारे में सीख सकें या फिर समझ सकें। तो thank you for watching video.